फीड सेटिंग को प्रोड़क्ट वाइज, साइज वाइज, सेल वाइज, ब्रैंड और कलेक्शन वाइज, मैनेज करने के लिए हमें पहले प्रोड़क्ट कलेक्शन या टाइप या फिर प्रोड़क्ट टैग्स को सेट अप करना होगा. सबसे पहले हम प्रोड़क्ट सॉप्शन पर क्लिक करेंगे, यहां अपने उस प्रोड़क्ट को एड करेंगे, जिसे हम अपनी कस्टम फीड में एड करना चाहते हैं. फिर अपने product के tags को डालेंगे, जैसे हम example के लिए winter sale की feed बनाते हैं, इसके लिए हम tags section में winter sale डाल देंगे. इसी तरह हम ये tag उन products में डालेंगे, जिनको हम sale में दिखाना चाहते हैं. अब हम edit site बटन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद feed setting option पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ feed filter setting को select करेंगे. यहाँ हम collection, type, tag या product wise फिल्टर कर सकते हैं. अब यहाँ हम winter sale tag को select करेंगे, जो हमने शुरू में बनाया था. अपने number of product को डालेंगे, फिर save बटन पर क्लिक करेंगे. अब हम edit पर क्लिक करेंगे और यहाँ अपने feed title को डालेंगे, जो users को show होगा. example के लिए Christmas sale नाम feed add किया है. अब हम preview करते हैं.